हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आप एक अपने चैनल Money Guruji पर। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tamil Nadu Premier League t20 के नेक्स्ट मुकाबले के बारे में, जो काफ़ी शानदार मुकाबला खेला जाने वाला है Ruby Tricky Warriors versus Chepauk Super Gillies के बीच में। फ्रेंड्स, ये जो मुकाबला खेला जाने वाला है वो होने वाला है छः जुलाई यानी कि आज शाम को सात बजकर पंद्रह मिनट से एनपीआर कॉलेज ग्राउंड डंडीगुल के ग्राउंड पर मुकाबला खेला जाएगा। उससे पहले फ्रेंड्स एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो हमें टेलीग्राम पर जरूर से फॉलो कर लीजिएगा। टेलीग्राम की लिंक आपको मिलेगी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। ध्यान रखना, टेलीग्राम Money Guruji के नाम से है, चौंतीस हज़ार पाँच सौ यूजर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। इसी टेलीग्राम को जाकर आपको फॉलो करना है, सबसे बेहतरीन यही रहेगा। आप जाइए वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर जो आपको लिंक दी गई है उसी को क्लिक करके आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कीजिएगा। अक्सर यहाँ पर फ्री एंट्री भी चलती है, तो फ्री में खेल कर भी आप बहुत अच्छा विन कर सकते हैं। चलिए एक जल्दी से नज़र डाल देते हैं स्टेट्स पर। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पीछे रिपोर्ट के बारे में, जो कि हम जानेंगे टी ट्वेंटी डोमेस्टिक रिकॉर्ड को देखकर। तो आप देखोगे यहाँ पर अभी तक जो मुकाबले हुए हैं वो 53 मुकाबले हुए हैं। उसमें पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 23 मुकाबले जीते हैं, वहीं पर बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने 30 मुकाबले अपने नाम किए। अगर हम बात करें फर्स्ट इनिंग के एवरेज स्कोर के बारे में, तो फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ पर एक सौ उनसाठ का है, जो कि क्लियरली दर्शा रहा है एक अच्छा बल्लेबाजी अनुकूल विकेट है। हाईएस्ट यहाँ पर दो सौ तीन का बना है, लोवेस्ट यहाँ पर उनसाठ रन का बना है। स्कोरिंग पैटर्न से और भी क्लियर हो जाता है, जैसा कि आप देखोगे डेढ़ सौ से कम रन यहाँ पर 21 बार बने, डेढ़ सौ से एक सौ उनसत्तर के बीच में 11 बार बने, एक सौ सत्तर से एक सौ उननब्बे के बीच में 14 बार बने, एक सौ नब्बे से ऊपर बने हैं वो बने हैं यहाँ पर 7 बार। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर लो भी बना है लेकिन हाई स्कोर यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा बना है, और एवरेज स्कोर के हिसाब से हम मान के चल सकते हैं 160 के करीब स्कोर हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है। लास्ट के पाँच मुकाबलों की अगर मैं बात करूँ तो आप देखोगे रूबी ट्रिकी वॉरियर की टीम ने अपने पिछले पाँच मुकाबलों में से तीन मुकाबले अपने नाम किए, वहीं पर चेपाक सुपर गिल्ली की टीम ने पिछले पाँच मुकाबलों में से दो मुकाबले जीते हैं। तो ये तो हुई बात लास्ट के पांच मुकाबलों की। अगर लास्ट के पांच हेड टू हेड मुकाबलों की मैं बात करूं तो हेड टू हेड मुकाबलों के में आप देखोगे चेपाक सुपर गिलीज वोन, फिर यहाँ पर आप देखोगे Ruby Tricky Warrior won, Warriors won, Gillies won और वॉरियर्स वोन। तो कहने का मतलब ये है अगर हम चेपाक सुपर गिली की बात करें तो एक और वहीं पर गिलीज की बात करें तो दो। पिछले पांच मुकाबले जो हेड टू हेड मुकाबले खेले गए उसमें चेपाक सुपर गिली की टीम ने दो मुकाबले, तो वहीं पर रूबी ट्रिकी वॉरियर की टीम ने तीन मुकाबले अपने नाम किए हैं। बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर के बारे में जो कि आपके लिए ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं। इन्हें आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो। जैसा कि आप देखोगे रूबी ट्रिकी वॉरियर की टीम से अगर हम बात करें की प्लेयर के बारे में, नीतीश राजगोपाल है, मुरली विजय है और श्रवण कुमार है। ये तीनों आपके लिए ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं। ग्रैंड लीग में इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बनाएगा, मतलब रोटेट कीजिएगा। वहीं पर चेपाक सुपर गिली की टीम से यू शशिदेव अच्छा ऑप्शन है, संदीप वॉरियर अच्छा ऑप्शन है और आर अलेक्जेंडर अच्छा ऑप्शन है। तीनों कंसिस्टेंटली अच्छे पॉइंट देकर जा रहे हैं। बात कर लेते हैं यहाँ से कुछ, बात कर लेते हैं दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन के बारे में। तो यहाँ पर आप देखोगे रूबी ट्री की टीम, रूबी ट्री की वॉरियर टीम से मुरली विजय के साथ में अमित सात्विक आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। फिर नीतीश राजगोपाल है, आदित्य गणेश, मोहम्मद अदनान खान, एंथोनी दास, पी श्रवण कुमार, फिर हम बात करें एम मथिवनन, राहिल शाह। ध्यान रखना है एक चीज़ को, राहिल शाह को बहुत कम लोग लेकर चल रहे हैं, ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं। पोया मोजी को बहुत कम लोग लेकर चल रहे हैं, ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं। अजय कृष्णा को भी बहुत कम लेकर चल लोग लेकर चल रहे हैं। तीनों के टीमों टीम के मेन गेंदबाज, ध्यान रखना तीनों टीम के मेन गेंदबाज है, लेकिन लोग इन पर भरोसा कम कर रहे हैं। फिर हम बात कर लेते हैं यहाँ से लास्ट मैच की गेंदबाजी के बारे में इस टीम की। तो अजय कृष्णा ने चार ओवर किए थे, छब्बीस रन दिए थे, हालांकि विकेट नहीं मिला था। श्रवण कुमार ने लगभग तेईस गेंदें की थी, चौवालीस रन दिए थे, तीन विकेट लेकर गए थे। मथिवनन ने चार ओवर में एक मेडन किया था, बीस रन दिए थे, दो विकेट लिए थे। पोया मोजी ने तीन ओवर में इकतीस रन देकर एक विकेट लिया था। एंथोनी दास और राहिल दा राहिल शाह ने दो दो ओवर किए थे, हालांकि दोनों को कोई भी विकेट नहीं मिला था। बात कर लेते हैं चेपाक चेपाक सुपर गिल्ली की टीम से। तो चेपाक सुपर गिल्ली की टीम से आप देखोगे कौशिक गांधी जो कि एज ए ऑलराउंडर खेलते हैं, गेंदबाजी भी ये कर सकते हैं, तो कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस नजर आती है। नारायण जगदीशन बहुत बड़ा नाम है, आप सभी जानते हो, बताने की जरूरत जरूरत ज़्यादा जरूरत नहीं है। एस सुजय है, Sonu Yadav captain vice captain choice आपके लिए बन सकते हैं। यू शशिदेव, राजगोपाल सतीश, जग जे श्रीनिवासन, फिर हम बात करें एस हरीश कुमार, मथी sorry M Siddharth, R Alexander और संदीप वॉरियर। तो कुछ इस प्रकार रह सकती है दोनों टीमों की पॉसिबल playing 11. अगर इस टीम की गेंदबाजी की बात करूं तो सिद्धार्थ ने लास्ट मुकाबले में 19 गेंदों पर 26 रन दिए थे, कोई भी विकेट नहीं मिला था। संदीप वॉरियर ने चार ओवर में 26 रन देकर एक विकेट लिया था। सोनू यादव को कोई विकेट नहीं मिला था। आर अलेक्जेंडर ने चार ओवर में 20 रन देकर तीन विकेट लिए थे। कौशिक गांधी ने चार ओवर पूरे किए थे, इस बात को आप नोट कर कर चलिएगा, चौंतीस रन देकर एक विकेट लिया था। वहीं पर हरीश कुमार ने लास्ट मैच में ओनली एक ओवर गेंदबाजी की थी। और हरीश कुमार हमेशा ही रिस्की रहते हैं, कभी ये चार ओवर करते हैं, कभी एक ओवर करते हैं, कोई भरोसा नहीं है कितने ओवर कब कर जाएं। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं क्या रहेगी मेरी टीम। फ्रेंड्स टीम बताने से पहले फिर से याद दिला देता हूँ, टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसी लिंक से आप हमें टेलीग्राम पर फॉलो कीजिएगा। विकेट कीपर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर आप देखोगे नारायण जगदीशन को मैंने लिया है, ए गणेश को मैंने लिया है और अमित सात्विक को मैंने लिया है। सेफ जाना चाहते हो तो आगे मैं आपको एक ऑप्शन बताऊंगा, उससे आप लेकर चल सकते हैं, क्योंकि अमित सात्विक ओनली तेईस परसेंट लोगों की टीम में, लेकिन ओपनिंग करते हैं और अच्छे पॉइंट ये देकर जा रहे हैं, तो यहाँ पर मैं अमित सात्विक को भी लेकर चलूँगा। तो तीनों विकेट कीपर सेक्शन के प्लेयर को मैंने यहाँ पर लिया है। फिर आप देखोगे बल्लेबाजी सेक्शन में मेरे पास मुरली मुरली विजय मेरे पास आ जाते हैं, राजगोपाल को मैंने लिया है और कौशिक गांधी को मैंने लिया है। यू शशिदेव बयासी परसेंट लोगों की टीम में, आप चाहें तो लेकर चल सकते हैं। बाकी नीचे के ऑप्शन में बहुत सारे ऑप्शन है, एस सुजय का ऑप्शन है, अदनान खान का ऑप्शन है, आप आपके हिसाब से चेंजेस भी कर सकते हो। दो ऑलराउंडर में लेकर चलूंगा, उसमें आर सोनू यादव का नाम है और एस हरीश कुमार का नाम है। एस हरीश कुमार थोड़े से रिस्की हो सकते हैं, एस हरीश कुमार की जगह आप एक एक कृष्णा को लेकर चल सकते हैं, टीम के मेन गेंदबाज, अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। या फिर एक काम कर सकते हो, अमित सात्विक जो मैंने बताया उससे उनको काफ़ी कम लोग लेकर चलेंगे, तो उनकी जगह पर आप सेफ जाना चाहें तो एक एक कृष्णा को ले सकते हो, अच्छे विकेट ये निकाल सकते हैं। बाकी के ऑप्शन रिस्की मुझे नजर आते हैं। फिर हम बात करें गेंदबाजों की, तो तीन गेंदबाज मैंने लिए हैं, आर अलेक्जेंडर को मैंने लिया है, लास्ट मैच में तीन विकेट निकाले थे। फिर हम बात करें पी श्रवण कुमार को मैंने लिया है, लास्ट मैच में इन्होंने भी शायद तीन विकेट लिए थे। फिर मैंने यहाँ से लिया है मथी वनन को। आपके पास जो ऑप्शन है ध्यान रखना, लोग भरोसा किस पे कम कर रहे हैं, लोग भरोसा नहीं कर रहे संदीप वॉरियर पर, ना ही राहिल शाह पर कर रहे, टीम के मेन गेंदबाज अच्छे एक्सपीरियंस प्लेयर है दोनों के दोनों। फिर हम बात करें यहाँ पर एक और अच्छा ऑप्शन है, वो है पोया मोजी का, जो कि मेरे ग्रैंड लीग में कैप्टन भी आज होने वाले हैं। इस बात को आप नोट कर कर चलिएगा, पोया मोजी बहुत अच्छे गेंदबाज है। तो ये जो तीन ऑप्शन है ये आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बाकी के ऑप्शन मुझे रिस्की नज़र आते हैं। चलिए टीम का प्रीव्यू देख लेते हैं। तो टीम का प्रीव्यू देखने से पहले फिर से याद दिला देता हूँ, टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो इसी टेलीग्राम को आप जाकर फॉलो कीजिएगा लिंक से। ध्यान रखना, अगर आप सर्च करते हो तो Money Guruji नाम से है, चौंतीस हज़ार पाँच सौ यूज़र हमारे साथ जुड़ चुके हैं। इसी टेलीग्राम को जाकर आपको फॉलो करना है। चलिए टीम का प्रीव्यू देख लेते हैं। तो दोस्तों मेरी जो टीम है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। नारायण जगदीशन, आदित्य गणेश, ए सात्विक, मुरली विजय, कौशिक गांधी, ना एन राजगोपाल, एस हरीश। हालांकि ये मुझे रिस्की ऑप्शन लग रहा है, वाइस कैप्टन मैंने बनाया है सेफ जाने के लिए, थोड़ा सा रिस्की ऑप्शन है क्योंकि इनका भरोसा नहीं कभी ये कितने ओवर कर जाएं। फिर आर सोनू यादव, अलेक्जेंडर, पी श्रवण कुमार और मथीवनन एम। बाकी मैंने आपको चेंजेस बता दिया। बैकअप टीम में आपको क्या करना है, बैकअप टीम में एक और ये दो प्लेयर चेंज करने हैं, दो प्लेयर की जगह किसे लेना है वो मैंने आपको वीडियो के बीच में बता दिया। एक ऑलराउंडर मैंने आपको बता दिया, वो बहुत ही अच्छे ऑलराउंडर है, उन्हें आप लेकर चल सकते हो। फिर गेंदबाजी में भी राहिल शाह का अच्छा ऑप्शन है या फिर पोया मोजी को आप लेकर अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। संदीप वॉरियर भी एक अच्छा ऑप्शन है, पहले गेंदबाजी होती है तो आप संदीप वॉरियर को जरूर अपनी टीम में ट्राई कीजिएगा। फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाइए, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। फ्रेंड्स काफ़ी हमारे दोस्त ये भी पूछते हैं कि हम अगर इन्वेस्ट करें, फैंटेसी में खेलते इन्वेस्ट करें तो कैसा करें, तो ये मैच मैं आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा मुझे रिस्की नजर आता है, तो इसको मैच को शायद स्किप भी कर सकते हो आप या फिर आप इन्वेस्टमेंट कम रखिएगा। Thank you very much.